हेलो दोस्तों आज वी वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी यूजर एकाउंट को एड्मिस्टेटर एकाउंट कैसे बनाएं यानि किसी भी यूजर एकाउंट को एड्मिस्टेटर के राइट्स कैसे दें तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो क्लास तक जूर देखें सो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस इंहें प्रतिक्सी और आप देख रहे हैं आपका अपना चनल बेटर्टेक्स तो चले इस्टार्ट करते हैं तो दोस्तों अब हम आचुके हैं कंप्टर स्क्रीन पे जहां पर हम देखेंगे कि किसी भी यूजर एकाउंट को एड्मिस्टेटर एकाउंट का राइट्स कैसे देते हैं दोस्तों सबस्तों पहले आप अपने कंप्टर के कीबोर्ड की विंडोज और आर की बटन को पेस करिए एक साथ तो यहां पर आपके सामने रन कमांड ओपन हो जाएगा अब आपको रन पे चलाना है lusrmgr.msc आप जान से देखिए यह कमांड को lusrmgr.msc इसका फुल फॉर्म होता है localusrmanager.microsoftconsole अब यह कमांड टाइप करने के बाद आप इंटर कर दीजे अब जैसे आप इंटर करेंगे आपके सामने विंडो ओपन होगी local users and group की यहां पर आपको users पे जाना है users पे आप double click कर दीजे अभी आप देख सकते हैं कि मेरे computer पे तीन users सो हो रहे हैं पहला administrator जो by default admin रहता है यह by default disable होता है लेकिन मैंने enable करके रखा हुआ है दूसरा user account है जो कि यह भी admin मैंने बना कर रखा है अब आपको पता कैसे करना है कि admin account है कि नहीं तो आप इस पे right click करिए किसी भी user account पे और properties पे जाएए उसके बाद आप member of पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि यह भी administrator account है और तीसरा user account है guest का अब आप मान लोग कि आप किसी भी user account को admin के rights देना है चुकि मेरे दोनो user account पे admin के rights है और तीसरा जो guest account है यह भी disable होता है तो यह अभी disable है मैं क्या करता हूँ एक new user account बनाता हूँ तो right click करके आप new user account पे जाए यहाँ पर आप कुछ भी नाम दे दो यहाँ आप मैंने नाम दे दिया प्रतीक और उसके बाद आप create कर दो create पे click करके जैसे आप create पे click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रतीक नाम का user बन चुका है अब आप इस पे right click करके check करिए properties पे जाके अब यहाँ पर हम member off पे देखेंगे तो यह अभी normal users है अब आपको इस user account पे administrator creates देने हैं तो आप right click करो फिर से properties पे जाओ और उसके बाद आप member off पे जाईए और उसके बाद आप हमें click करना है add पे जैसे आप add पे click करेंगे आपके सामने एक new window open होगी यहाँ पर आपको advanced option पे जाना है और उसके बाद आपको find option पे click करेंगे जैसे आप Find Option पे क्लिक करते हैं सबसे उपर आपको Option मिल जाएगा Administrators का इस पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपको OK कर देना है जैसे आप OK करेंगे Better मेरे Computer का नाम है Slash Administrator आ गया है अब उसके बाद आपको OK कर देना है जैसे आप OK करेंगे अब आप जख सकते हैं कि यहाँ पर administrator भी add हो चुका है इस user account पे उसके बाद आपको apply पे click करना है और उसके बाद okay कर देना है जैसे आप apply ओके कर देंगे अब आप जख सकते हैं अब हम फिर से इस पे right click करेंगे user पे और properties पे जाएंगे और member of पे जाएंगे यह user account भी administrator account बन चुका है तो कि इसमें administrator के rights आचुके है अब आप चाहें तो user के rights इस पे remove कर सकते हैं अगर आप चाहें तो users पे click करके आप remove भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें कि administrator rights भी इस user से खतम हो जाए तो आप administrator पे click करके remove कर सकते हैं Remove करने के बाद आपको Apply और OK करना है जैसे आप Apply और OK कर देंगे तो इस User Account से फिर से Administrator का rights चला जाएगा और ये Normal User Account बन जाएगा तो दोस्तो इस तरीके से आप किसी भी Normal User Account को Administrator Account बना सकते हैं और किसी भी Administrator Account को Normal Account बना सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही, I think आपको यह वीडियो पसंद नहीं होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सेयर करें, एक नई वीडियो के साथ आप से फिर मलागात होगी, तब तक लेगड़ बै, all the best!